वहीं आयोध्या के रामपुर अहिरूली गाउं में उस वक्स संसिनी फैल गई जब गाउं के पूर प्रधान के बेटे का शव पेड़ पर लटका मिला आरन फालन में लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी जानकारी के बाद पुलिस मोके पर आई और शव को पेड़ से उतारा पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मार्णम के लिए भेज दिया है और मामले की जाच भी शुरू कर दी है बाराल इस खटना के बाद पेड़ परवार में कहरा मचा हुआ है